हेलो डियर शुरेंट, वेलकम टू मिसल क्लासेस डियर शुरेंट, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ अगर आप क्लास 9 से लेकर क्लास 12 के बीच में हैं तो आपको के लिए ये वीडियो मॉस्ट इंपोर्टेंट होने वाले हैं अब आप लोगों को साल भर में दो बार एक्जाम देना होगा ये एक्जाम किस परकार देना है आज हम लोग इस वीडियो के माधियों से पूरे डीटेल्स देखने की पोसिस करेंगे जैसे कि आप सभी को पता है कि आपके बड़े भाय हो या बड़े बहन हो समेस्टर में बढ़ते होंगे तो उनको पता है कि साल भर में आप लोगों को एक कक्षा में दो बार एक्जाम देना होता है 23 से यह लागू होगा या 24 से और कौन-कौन से बिसाई आप लोगों का जो सब्जक्ट है वो भी बदल चुका है अब आप लोगों को कितने बिसा में स्टेडि करना है आज हम लोग इस वीडियो के माहिदम से पूरे डीटेल्स का साथ देखने की कोसिस करेंगे तो बिल्कुल आप लोग आकर चैनल पर नहीं आए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूद प्रेस करें क्योंकि मैं आप लोगों के लिए जैकबोट के तरफ से जो जो इंपॉर्टन नोटिस जारी किया जाता है हर एक नोटिस को मैं आप लोगों तक सबसे पहले पहु पर हमें उन लोगों को दो बार एकजाम देना होता है एकस्टरनल यह चार बार आप लोगों को इकजाम होता है आगे लिखा कि 250 बिसोयू का विकल्प, साल में दो बार परिक्षा, चलिए हम लोग देखते हैं कि साल में दो बार परिक्षा जो कहा गया है, इसमें किस तरह से एकजाम लिये जाएंगे, इससे पहले आपको थोड़ा से यहाँ पर गोर नोटिस करना है, यहाँ पर कि काक्षा 3 से 2 तक का कोर कोर्स तयार, महने के अंतों तक सामने आ सकता है, यानि इस महने के जुलाई महने के अंतिम तक आप लोग का जो कोर्स है, किस तरह से आपको एस्टेडी करना है, आपको अच्छे तरह से आप लोग को इस वीडियो के मायदम से भी बताने के वाला हूँ, तो चलिए एक एक और ध्यान से आप लोग को देखना है, एक एक बात को ध्यान से सुनेंगे, नहीं तो आप जो चीज पढ़ रहे हैं, वो आपके पेपर में आने के संभावना है या नहीं, यह भी आपको पता होना चाहिए, सब से पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं, नई सिछा निती, यान पे कि नई सिछा निती, NEP के हिसाब से कक्षा 3-12 तक के लिए National Curriculum Framework या NCF तैयार हो गया है, इसके प्रकासन की तैयारी चल रही है, NEP 2020 घोसित होने की तिसरी वर्स गाट, 29 जुलाई या उससे पहले NCP सामने आ सकते हैं, यह अभी आप लोग के लिए जो एक्जाम दो इस समय देना होगा, यह आप लोग का जारिक किया जाएगा 29 जुलाई से पहले, 29 जुलाई तक या 29 जुलाई से पहले, आगे लिखाए कि उसमें पहले NCP सामने आ सकता है, सभी 10 कक्षा की नई किताबे तैयार करने के लिए भी विसेश की पहचान कर ली गई है, यह आप ल तो यह आप लोगों फिडियो बुक आप लोगों प्रुवाइट के जाएगे, और किस तरह स्टेडी करना है, वो भी आप लोगों बता जाएगा, आगे लिखा है कि आप करीब 150, याद रिखे, आप करीब 150 की किताब बनाई जाएगी, तैयार है कि इसे चैनिक सास्तर दौ आप लोगों बहुत अच्छे तरह से पता है कि आप लोगों जो सेशन है, वो आप लोगों का 2023 से लेका 24 है, लेकिन यह जो सिछानिती लागो करेंगे, वो होगा 2024 से लेकर 25 के बीच में यह लागो क्या जाएगा, जहांपे आप लोगों का करना होगा, यहांपे आप लोगों सब से पहले देखना है, ठीक है?, अब बदला हो रही है 2020 में होने वाला था पर आप हो रहा है 2023 में ठीक है यहाँ पर कहा गया कि पिछले निती निती यहाँ पर देखेंगे ध्यान से निती दस्तावेज सर्थक में 297 टॉक्स लिस्ट जिसमें से एक तिहाई पूर्ण आगले एक तिहाई अंतिम चर्ण में 162 साल में पूरी की जाएगी ठीक है अहाँ पे आप लोगों को साल भर में आप लोगा जो एक्जाम होगी दो टर्पे लिये जाएगे और आप लोगा जो एक्जाम सीटूल होए वह भी आप लोगों 29 जुलाई से पहले आप लोगों को बता दिया जाएगा आगे यहाँ पे अप लोग थोड़ा सा इस पे गोर करेंगे लिखाई के फाउंडेशन स्टेज यह तीन से आठ साल किसी भी प्रकार के परिच्छा नहीं होगी अगर हिंदी होता है। हम्सक्रीट उरधू वियुसका बात मैत्यमेटिक्स आप लोगों को शर्फ दो पुस्तक पढ़ना है। जो क्लास थिरी से लेकर एट है उनगों को छर्फ दो ही पुस्तक पढ़ना है। एक पढ़ना पड़ेगा आपको भासा पुस्तग यानि language paper और एक पढ़ना पड़ेगा आपको गनित जीसे लोग मेथ 94 पूस्तग आप लोगो को एक्स्ट्रा और पढ़ना होगा ठीक है यहां पे आप排कर गेस्ट से देखें अब लोग को बता दूँ अगर आप लोग इसी तरह से एवरी डे अगर जागबोट की तरफ से जो भी नोटीस जा रही होते हैं सब नोटीस को प्राप्त करना चाहते ही तो बिल्कुल आप लोग हमारे इस प्लेटफॉर्म से जोड़े रहे हैं मैं हर एक दिन आप पर गोर करेंगे मिडल स्टेज यानि मिडल स्टेज मतलब होता है क्या 11 साल से लेकर 14 साल के बीच में 6 से 11 साल के बच्चे को दाखिल कर मिलेगी इने अगर कोई भी स्टेज में है अगर 11 से 14 साल के बीच में तो उनको बहर दिया जाएगा कोई भी बच्चा अगर 8 साल से 11 स देश-देश में बदलेगी स्कूली सिच्छा, हर एक में बदलेगी अब क्या स्कूली सिच्छा, तो बिल्कुल डिस्टन आप लोग हर दिन हमारे साथ जुड़े रहें, और यहां पे जो आप लोग सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस था यहां पे, जो क्लास 12 से लाइ करते है क्लास 12 में, तो आप लोग लिए सबसे इंपॉर्टेंट इस नोटिस को आप लोग गोर करेंगे, मैं स्टिडी कर रहा हूं, आप लोग ध्यान पूर्पक पड़ें, सेकंडर इस्टेच, 14 से 18 साल नवी का रिजल्ट दसवी में भी जुड़ेगा, कच्छा यहां आपका जो आप लोग को 16 पेपर का एकजाम देना होगा, कितना पेपर का? 16 पेपर का आप लोग को एकजाम देना होगा, आगे लिखा है क्या कि पेपर देने लगेंगे, यानि एक साल में कम से कम 8 पेपर होगी, बताइए यह good news है या bad news है, आप लोग जल्दी से बताएं comment में, एक सा सा सुने ठीक है याँए एक साल में आप लोगो 8 पेपर तो दो साल में आप लोगो 16 पेपर देना होगा नवे का दसुए में फार्णल मार्टशिट में जुडेगा इस तरह गारवी के अंक 12 में रिजल जुडेगी याँए अप लोग का बारवी का certificate मिलेगा, बारवी का result मिलेगा, तो 11 में जो भी आप marks लाएं, वो include होगा बारवी में है, यानि गारवी और बारवी को exam में जितना marks लाएं, दोनों मिलाकर आप लोग को 12 के result में count कर दिया जाएगा, आगे क्या पर यहां पर क्या लिखते हैं, आप लोग थोड़ बॉकेशनल, एजुकेशन, फिजिसियन, एजुकेशन, आर्ट्स, स्पेशल साइन्स, साइन्स, इंटरमेडियर, इंटरमेशनली, ग्रूप, यानि 8 ग्रूप में हर में, हर में 2-2 यानि 16 पेपर चुनेगी, इन्हीं 8 समूँ में, नियमत्म 3 समूँ में 4 विसर चुनने जागबोट की तरफ सही मिलेंगे, और 4 पेपर आप लोग को चुननना पड़ेगा, तो यह है आप लोग का डिस्ट्रेन, बहुत बड़ी बीग अपटेट, जहां पे मैं आप लोग को बताने की कोसिस क्या हूँ, समझाने की कोसिस क्या हूँ, मैं उमीद कहता हूँ कि आप